नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Tech Nibhoria चैनल में स्वागत है। मैं आप सभी के बीच फिर से एक नए स्मार्टफोन की वीडियो लेकर हाजिर हूं। हाल ही में Lava कंपनी ने अपना Lava blaze 2 5G को इंडिया में लॉन्च कर दिया है। दोस्तों, अगर आप Tech Nibhoria चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। सबसे पहले बात करते हैं इसकी DISPLAY की। तो दोस्तों, कंपनी ने इस स्मार्टफोन के अंदर 6.5 इंच की LCD HD plus display दी है, जिसमें 1600 इंटू 720 पिक्सल का Resolution दिया है और 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो दिया है। इसी के साथ कंपनी ने 90Hz का रिफ्रेश रेट भी दिया है। यहाँ DISPLAY 2.5D curved panel के साथ आती है। कंपनी ने साथ में फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया है। अब बात करते हैं इसके कैमरा की। तो दोस्तों, कंपनी ने इस स्मार्टफोन में 50 मेगापिक्सल का रियर कैमरा दिया है और सेकेंडरी कैमरा AI दिया है। वही सेल्फी के लिए फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का दिया है। अब बात करते हैं इसकी स्टोरेज की। तो दोस्तों, यहां स्मार्टफोन टू वेरिएंट में आता है। इसका फर्स्ट वेरिएंट फोर जीबी की रैम और सिक्सटी फोर जीबी की इंटरनल स्टोरेज के साथ आता है। वही इसका सेकंड वेरिएंट सिक्स जीबी की रैम और one hundred twenty eight GB की इंटरनल स्टोरेज में आता है। इसी के साथ आप वन टीबी तक का मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हैं। यहाँ स्मार्टफोन एंड्रॉयड 13 पर काम करता है। बात करें इसके प्रोसेसर की, तो दोस्तों, यहाँ स्मार्टफोन मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 माली जी 57 के साथ आता है। अगर हम बात करें इसकी बैटरी की, तो दोस्तों, कंपनी ने इस स्मार्टफोन की बैटरी 5000 mAh की दी है, जो 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इस स्मार्टफोन में कंपनी ने बैक में रिंग लाइट भी दी है, जो चार्जिंग और नोटिफिकेशन के समय ऑन होती है। दोस्तों, आप सभी कमेंट करके बताओ कि आप सभी को यहाँ स्मार्टफोन कैसा लगा। अब बात करते हैं इसकी कनेक्टिविटी की। तो दोस्तों, कंपनी ने इस स्मार्टफोन में ड्यूल सिम 5G सपोर्ट दिया है। ब्लूटूथ 5.1 और 3.5 mm का audio jack, wifi, GPS, USB type C जैसी कनेक्टिविटी दी है। यही सब features Lava blaze 2 5G smartphone में दिए गए हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।